आज हम डॉक्टर स्पेक्ट्र में शामलता जी का फीडबेक शेयर करें उनके डॉक्टर रिपोर्ट और प्रेस्क्रिप्शन के साथ आईए सुनते हैं उन्होंने पर टुनाइटर्स की प्रॉब्लम को कैसे ठीक किया हुद बहुत शुक्रिया मैं के बिहाफ पर फीडबेक देने के लिए शामलता जी के अभी आप मुझे बताएंगे उनकी उम्र क्या है और आप कहां रहते हैं अचा तो उनको टिनाइटर्स की समझ से कैसे शुरू हुए सर और उसके लिए फिर डॉक्टर्स को कहां का दिखाया अचा जार ट्वेंची वन देलेगे लो साल तके बोस पर रहे लांते अपर अचा जी तो जार जी से दो हजार इंस तके हम और कान के डाक्टरों को दिखाया के लोग लाजबूल में अलोग एठी होमेटिक ये पुखा लिए है अचा थीक है तो आपने जिसे हमारा ट्रीक्मेंट स्टार्ट किया तो उसके बाद जैसे माम को सबसे पहले किन चीजों मेरा आमाना शुरू हुआ पहले उनों आपके तरफ से ये लिया है तो अब उनको आराम है पहले से अगर मैं पूछू तो इस सो में से कितना पर्सेंट आराम है? सो में से अभी सो परसेंट आराम है ये बहुत अच्छी बात है सर सुनके अच्छा लगा तो अभी वो ट्रीट्मेंट नहीं कर रही है यह तेरपी नहीं लेती है? थीक है उनको कोई किसी भी प्रकार का साइड एफेक्ट तो फील नहीं हुआ कभी अच्छा नहीं ले रही है तो अभी जैसे काफी पेशिंट सुन रहे हूंगे उनका फीडबैक आपके उनके भीहाफ पे आप दे रहे हैं तो आप बताना चाहेंगे कि अगर किसी को थीक है पिज़र लोग तो भी है जो पांडक में अच्छा तो ठीक है ए तो थीक है तो आपके बारे में बताया हुआ थांक्यू सर लास्ट चीज क्या ये फीडबैक में यूट्यूब पे डाल सकती हूं अपने बागी पेशन्ट को अवेर्णस देने के लिए ठीक है तो मैं ये कर सकती हूं तो अभी ये फीडबैक में डाल सकती हूं जो आपने दिया अभी उनके भी हाफ पे 100% का तीके थांक्यू तैक्यू थांक्यू सर अपने के प्याद सकती है